हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करने जा रहे हैं English की worksheet नंबर 81 और class 10 के सभी बच्चे डेट ज़रूर मेंशन करेंगे अपनी worksheet पे। डेट है 6/2/2021। ओके, नेम, क्लास टीचर नेम भी मेंशन करना है और इसके साथ आज की जो worksheet है इसका टॉपिक क्या है, lesson Bholi worksheet number 2। So worksheet 2 से आपका भोली चैप्टर लिया गया है, ठीक है, और उस पर आपको उस पर बेस्ड जो आज की worksheet है दी गई है। इसमें बोला गया the above sequence of pictures summarise the lesson and also describes Bholi's journey from a dumb cow to a confident girl. So यहाँ पे आपको जो पिक्चर्स दी गई हैं, इन पिक्चर्स में बोला गया है कि उसकी शुरुआत की जर्नी कैसी थी और उससे एंड में जब वो बड़ी हो गई तो वो कैसी डेवलप बन के एक डम्ब काउ से एक कॉन्फिडेंट गर्ल कैसे बनी, ठीक है। डम्ब काउ क्या बोला है, एक बुद्धू गाय की तरह एकदम भोली और बुद्धू, जो भी कोई कह देता था मान लेती थी, उसी को सच मान लेती थी, उस टाइप की लड़की थी और एंड में वो एक कॉन्फिडेंट गर्ल बन जाती है। सो, यहाँ पे बोला गया now let's read the last scene of the lesson and attempt the given questions. Okay, तो यहाँ पे उसकी लाइफ चेंज कैसे हुई थी, उसकी लाइफ चेंज हुई थी उसकी एडुकेशन की वजह से, पढ़ाई लिखाई की वजह से। ओके, सो यहाँ बोला गया कि पिताजी said Bholi in a clear loud voice and her father, mother, sisters, brothers, relations and neighbours were start, uh, startled to hear her speak without even the slightest, slightest stammer. पिताजी, take back your money, I am not going to marry this man. So यहाँ पे जो भोली है बिना रुके, बिना हिचकिचाए, ठीक है, और वो जो, अ, मतलब थोड़ा स्टैमर मतलब हकला के बोलना, ठीक है, सो बिना हकलाए वो अपनी बात को कहती है कि पिताजी अब जो पैसे हैं उसे वापस लीजिए और मैं इस आदमी से शादी नहीं करूँगी। Ramlal was thunderstruck. The guests began to whisper, so shameless, so ugly and so shameless. So यहाँ पे रामलाल जो है वो उसको अचानक से एक झटका लग जाता है कि ये क्या हो गया, ये क्या कह रही है। और जो गेस्ट हैं वो मतलब जो भी मेहमान आए होते हैं शादी में वो क्या कहते हैं, वो कहते हैं सो शेमलेस मतलब कितनी बेशर्म है, ठीक है, और सो अगली देखने में भी सुंदर नहीं है, सो शेमलेस बार बार एक ही का बात जो है सब अपने आसपास मतलब जो भी लोग खड़े थे उनके कानों में ये चीज़ कह रहे। तो धीरे धीरे खुसफुस बातें शुरू हो गई। Bholi are you crazy shouted Ramlal. अब रामलाल को गुस्सा आ गया और उन्होंने क्या कहा कि क्या तुम पागल हो गई हो, you want to disgrace your family, क्या तुम अपने जो फैमिली है उसको ऐसे नीचा दिखाना चाहती हो, have some regard for our इज्जत। वो क्या कहते हैं कि कम से कम हमारी इज्जत का तो ध्यान रखो, for the sake of your इज्जत said Bholi, I was willing to marry this lame and old man. So यहाँ पे वो क्या कहती है भोली कि तुम्हारी इज्जत के लिए मैं इस ब्लेम और क्या कहते हैं, एक तरीके से वो कहती है कि इस लालची बूढ़े और बदतमीज़ इंसान से मैं शादी कर लूँ सिर्फ इसलिए कि तुम्हारी इज्जत कायम रहे। But I will not have such a mean, greedy and contemptible coward as my husband. I want, I want, I want. What a shameless girl. So वो यहाँ मना करती है कि मुझे इस आदमी से शादी नहीं करनी है, इस टाइप के इंसान से बिल्कुल शादी नहीं करनी है जो कि इस टाइप का है, ठीक है। और एक यहाँ पे वो भी चाहती है और लोगों की तरह कि वो इंडिपेंडेंट हो, ठीक है, पढ़ी लिखी लड़की है, सो उसकी सोच उसके अकॉर्डिंग सही है, बट बाकियों के अकॉर्डिंग वो गलत थी। तो सब क्या क्या, क्या कहते हैं उसे कि ये कितनी शेमलेस है। Then we all thought she was a harmless dumb cow. Bholi turned violently on the old woman. Yes, auntie, you are right. You all thought I was a dumb driven cow. That's why you wanted to hand me over to this heartless creature. But now the dumb cow, the stammering fool is speaking. Do you want to hear more? So यहाँ पे वो क्या कहती है, जब उसको फिर से कहा जाता है कि कितनी शेमलेस गर्ल है ये, ठीक है, कैसी है, बदतमीज़, उसको बात करने की तमीज़ नहीं है, तो वो कहती है कि हाँ आंटी मैं शेमलेस हूँ, ठीक है, बट अगर आप चाहती हैं कि मैं इस आदमी से शादी करूँ, एक भोली गाय बन के जो इतना बदतमीज़ है, इतना लालची है, जिसके पास दिल नहीं है, जो इस तरीके से बिहेव कर रहा है, सो मैं इस आदमी से शादी नहीं कर सकती और मैं ऐसे शब्द आपको और सुना सकती हूँ अगर आप सुनना चाहें तो। उसके बाद वो ये भी कहती है कि अब मैं एक डम्ब काव नहीं हूँ, ठीक है। डम्ब काव मतलब जिसको जो भी कह दिया जाता है वो करती रहती है, उसे पता भी नहीं होता उसके लिए सही क्या है गलत क्या है, बस सर हिला के और झुका के जो भी कोई कहे उसे मान लेना। The flames of the sacred fire slowly died down. Everyone was gone. Ramlal turned to Bholi and said, But what about you? No one will even marry you now. So यहाँ पे वो क्या कहते हैं, कहते हैं कि, अ, जो रामलाल वो कहते हैं कि शादी अब जो है तुम्हारी होगी नहीं। क्यों नहीं होगी? क्योंकि सब जा चुके हैं और तुमने अपनी शादी खुद ही तोड़ दी, अब तुमसे कौन शादी करेगा। And Shulekha said in a voice that was calm and steady, Don't you worry, Pitaji. In your old age, I will serve you and mother, and I will teach in the same school where I learned so much. Is not that right, ma'am? The teacher had all along stood in a corner watching the drama. Yes, Bholi, of course, she replied, and in her smiling eyes was the light of a deep satisfaction that an artist feels when uh, contemplating the com- complexion of her masterpiece. So यहाँ पे क्या बोला गया है, यहाँ पे बोला गया है कि जो भोली है उसके पेरेंट्स बोलते हैं अब तुम क्या करोगे, अब शादी टूट गई है तुम्हारी, अब कोई शादी तो करेगा नहीं, तुम क्या करोगे फ्यूचर में। सो भोली कहती है कि मैं आप लोग का ध्यान रखूँगी, आपका और मा, अपने माँ बाप का, ठीक है। वो कहती है कि पिताजी मैं आपका और माता का ख्याल रखूँगी, माँ का ख्याल रखूँगी और उनकी देखभाल करूँगी, मैं उसी स्कूल में पढ़ाऊँगी जिस स्कूल से मैं खुद पढ़ी हूँ। सो यहाँ पे एक तरीके से उनके अंदर भी ये होता है कि हाँ ठीक है, अब वो इतनी एबल हो गई है और कोई बात नहीं, अगर वो ऐसा चाहती है तो ठीक है, क्योंकि अब वो जिस स्टेज पर हैं उस स्टेज पे उनकी सिचुएशन पे ये सब समझना थोड़ा मुश्किल होता, पर धीरे धीरे वो इस बात को समझते। सो यहाँ पे भोली ने बहुत अच्छे से प्रेजेंट किया कि एडुकेशन सिर्फ और सिर्फ आपको इंडिपेंडेंट नहीं बनाती, गलत चीज़ों के खिलाफ आप बोल भी सकते हैं। तो इस बात की हिम्मत, कॉन्फिडेंस लेवल जो है उसका इसीलिए बढ़ा क्योंकि उसने एडुकेशन ली थी। ओके, सो इसके क्वेश्चन आंसर भी देख लेते हैं।
सो चलिए पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, why did Bholi's parents accept Bishamber's proposal. So जो बिसाम्बर है यहाँ पे, ठीक है, उसका प्रपोजल क्यों एक्सेप्ट कर लिया था भोली के पेरेंट्स ने। So answer is Bholi's parents felt that if they did not accept Bhimeswar's Bishamber's proposal, she might remain unmarried all her life. Hence, Bholi's parent accepted the marriage proposal. So यहाँ पे भोली के पेरेंट्स को लगा कि अगर वो इस प्रपोजल को एक्सेप्ट नहीं करते तो शायद भोली की शादी होगी ही नहीं, तो इसीलिए वो शायद अनमैरिड रह जाएगी, ठीक है, ज़िंदगी भर। सो वो एक उनके ऊपर बोझ होता जिसकी वजह से उन्होंने इस प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लिया था। Question second is, why did Bishamber's marriage with Bholi not take place? So क्यों नहीं हुई थी उनकी शादी? Answer is the marriage does not take place because Bishamber sees black pock marks on Bholi's face. He refuses to marry her unless he is given 5000 rupees. Bholi calls Bishamber a mean and a greedy person and refuse to marry with him. So यहाँ पे क्या हुआ, बिसाम्बर ने देखा कि ब्लैक पॉक मार्क्स थे उसके चेहरे पे, जिसकी वजह से भोली को उसने शादी के लिए मना कर दिया कि नहीं मैं इससे शादी नहीं करूँगा, इसके चेहरे पे निशान है, ठीक है, या तो आप मुझे 5000 रुपीज़ दो एज अ ड्राउरी, मतलब दहेज, ठीक है, तो दहेज दोगे अगर आप तो मैं करूँगा शादी, वरना मैं इस लड़की से शादी नहीं करूँगा। सो यहाँ पे भोली ने मना कर दिया कि नहीं मैं ऐसे लालची इंसान से शादी नहीं करूँगी, ऐसे ग्रीडी पर्सन से शादी नहीं करूँगी। Then question third is sketch out Bishamber's character in the story. So यहाँ पे आपको बोला गया है आपको किसका कैरेक्टर बताना है, जो बिशाम्बर है यहाँ पे उसका बताना है कि वो कैसा था और किस टाइप का उसका कैरेक्टर था। So answer is Bishambar was an old lame and a rich man who had grown up children. He was mean, greedy and selfish. So यहाँ बिशाम्बर कैसा था, एक तो ज़्यादा उम्र का था, भोली कम उम्र की थी और वो उससे डबल उम्र का था, ठीक है, एजेड पर्सन था, ऊपर से लेम, रिच मैन, पैसे वाला तो था बट वो कैसा था, लालची था। अपने पास पैसे थे पर तब भी उसे दहेज में पैसे चाहिए थे। उसके अलावा उसके खुद के बड़े-बड़े बच्चे भी थे। He was mean, greedy and selfish, वो बहुत सेल्फिश था। He was an opportunistic who tried to take advantage of Bholi's weakness by demanding 5000 rupees as dowry. So उसने क्या सोचा, उसने सोचा वो अपॉर्चुनिटी मिल रही है, मौका मिल रहा है तो मैं भी लगे हाथ पैसे मांग ही लेता हूँ, ठीक है, इसी बहाने मुझे पैसे मिल जाएंगे। सो यहाँ पे भोली की वीकनेस की, हाँ उसके चेहरे पे निशान है तो चलो पैसे मांग लिए जाएं एज अ डाउरी। तो अगर घर वालों को शादी करवानी होगी तो वो कैसे भी करके उसे पैसे देंगे। So question number fourth is, don't you worry पिताजी, in, uh, your old age I will serve you and mother. In the light of this statement discuss Bholi's moral values. So यहाँ पे भोली क्या कहती है अपने पेरेंट्स से, वो कहती है कि डोंट यू वरी, आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, किससे, अपने पिताजी से, ठीक है, पिताजी आप टेंशन ना लें और मैं आप लोगों को आपकी ओल्ड एज ए, मतलब जो उम्र है बुढ़ापे में, उसमें आपको सर्व करूँगी। सर्व का मतलब है कि आपको और आप माता का, अपने माता पिता का ध्यान रखूँगी, ठीक है। तो यहाँ पे क्या मॉरल शो कर रहा है, so answer is Bholi was an, uh, ignorant daughter of Ramlal. Ramlal जो उसकी इग्नोरेंट डॉटर, इग्नोरेंट मतलब कभी उसका खास ध्यान नहीं रखा, उसे इग्नोर किया सबने, ठीक है, फिर भी वो इतनी समझदार थी। Her father fixed her marriage with Bishambar Nath, an aged fellow and father of grown-up children. Bishambar asked for heavy dowry, uh, dowry. Bholi showed courage not to marry such a mean and greedy fellow. Bholi promised to serve her parents in their old age. With the impact of education and her teachers endure, she became mature and confident. She became aware of her rights. It was education that made Bholi aware of her rights to raise the voice against dowry. So यहाँ पे क्या है, यहाँ पे भी बताया गया है कि वो एक ऐसी लड़की थी जिसको सबने इग्नोर किया, सबको लगता था कि वो देखने में अच्छी नहीं है, ठीक है, अ, पागल सी है, उसको ज़्यादा नॉलेज नहीं है, ऐसे बेवकूफ़ है, ऐसे मतलब ऐसी लोगों के माइंड में मेंटेलिटी थी। सो उसको सब इग्नोर करते थे, बट उसने पढ़ाई की, उसके टीचर्स ने उसे सपोर्ट किया और उसके बाद जो वो वहाँ से निकली है पढ़ लिख के, उसने एडुकेशन अपनी पूरी की, जिसकी वजह से उसके अंदर कॉन्फिडेंस आया, वो मेच्योर, मतलब अपनी उस उम्र में वो इतनी मेच्योर थी, उसे पता था कि वो लड़की होके भी अपने पेरेंट्स का ध्यान रख सकती है। तो यहाँ पे बहुत अच्छे से शो किया है कि वो कितनी मेच्योरिटी से कहती है कि नहीं, शादी एक होता है कि नहीं शादी टूट जाएगी फिर क्या होगा लाइफ में, बट उसने ये सब सोचने की जगह उसने ये सोचा कि नहीं, मैं अपने पेरेंट्स का ध्यान रखूँगी, कोई शादी की ज़रूरत नहीं है, मैं पढ़ी लिखी हूँ, मैं अपने पेरेंट्स का ध्यान रख सकती हूँ और ख़ुद का ध्यान रख सकती हूँ। तो ये स्टोरी में बताने की जो आपको पर्पज़ है, ये स्टोरी इसीलिए आपको बताई जा रही है कि यू आर इंडिपेंडेंट। शादी सिर्फ इसलिए इंसान करता है कि उसे एक पार्टनर मिले, एक फ्रेंडशिप जो है लाइफ में हमेशा बनी रहे, आपको, आपको इतनी लंबी लाइफ स्पेंड करनी है, ठीक है, इसलिए होती है। लेकिन इसलिए नहीं होती है कि आप अकेले नहीं रह सकते, आप चाहें तो विदाउट मैरिज भी अकेले रह सकते हैं, ठीक है। सो यहाँ पे ये स्टोरी ये प्रेजेंट करती है कि आप अपनी फैमिली, अपने माता पिता के साथ हैं, सो वो भी इनफ है, ओके। ज़रूरी नहीं है कि आप पे थोपी जाए कोई चीज़, थोपने से नहीं होता, ठीक है। सो ये यहाँ पे आपको मीनिंग बताया गया है। बाकी आप बहुत समझदार हैं, आप लोग को, अ, खुद ही समझ आ जाएगा कि स्टोरी क्या समझाना चाह रही है अगर आप स्टोरी अच्छे से पढ़ते हैं। देन क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, the writer says the flames of the sacred fire slowly died down, everyone was gone, describe the scene in your own words. अपने शब्दों में आपको इसको डिस्क्राइब करना है। किसको? जो राइटर कह रहा है the flames of the sacred fire slowly died down, everyone was gone. Okay, so यहाँ पे आपको इसे एक्सप्लेन करना है। So answer is Bholi's teacher at the village primary school changed her life. She gave Bholi all the confidence and encouragement that she, uh, she needed so badly. So यहाँ पे इसका मतलब क्या है? Flame of sacred fire slowly died down, everyone was gone. So यहाँ पे यही बताया गया जो भोली थी, ठीक है, उसकी जो टीचर थी गांव में जिससे उन्होंने एडुकेशन ली थी, उन्होंने क्या किया, उसके जो टीचर्स थे उन्होंने क्या किया कि कॉन्फिडेंस एनकरेज किया उसके, उसको, और कॉन्फिडेंस जो है वो लेवल उसका बढ़ाया। The teacher assured one day she would be more learned than anyone else in the village. So उसके टीचर्स ने कॉन्फिडेंस डाला कि गांव में और लोगों के मुकाबले एक दिन वो सबसे ज़्यादा पढ़ी लिखी होगी, सबसे ज़्यादा इंटेलिजेंट होगी। Being an obedient chil-, uh, child, Bholi did not oppose the proposal of an old and lame person. She did so for the honor of the family. But when Bishambar insta-, uh, insisted on demanding 5,000 rupees for marrying a girl with pock marks, she revolted. She threw the wedding garland into the fire. So उसने यहाँ पे उसने अपनी फैमिली को मना नहीं किया शादी के लिए। क्यों नहीं मना किया? सिर्फ इसलिए कि उसकी फैमिली, उसके माता-पिता उस रिश्ते को लेके आए थे। उसे लगा कि जब पेरेंट्स मेरी शादी करवा रहे हैं तो ठीक है, उन्होंने कुछ अच्छा ही सोचा होगा इसलिए करवा रहे हैं। बट जब उन्होंने देखा कि बिशाम्बर एक तो उसके चेहरे के मार्क्स की वजह से शादी को मना कर रहा है और ऊपर से कह रहा है कि मैं शादी तब करूँगा जब आप पैसे दोगे, तो उसके ओल्ड पेरेंट्स इतने पैसे कहाँ से लेके आते, और ऊपर से सिर्फ ये चेहरे पे निशान होने की वजह से आप शादी नहीं करेंगे, ये कहाँ क्या मतलब राइट वो है, आप ऐसे नहीं कह सकते, ठीक है। आपको पहले ही सब कुछ पता, आप खुद इतने एजेड हैं, आपके बच्चे हैं और आप दूसरे को ऐसे उंगली उठा रहे हैं। सो यहाँ पे भोली ने क्या किया, भोली ने आपको यहाँ पे लिख के भी बताया गया है, शी रिवोल्टेड, मतलब एक तरीके से उसके अंदर जो तकलीफ़ थी, ठीक है, वो बाहर निकल के आई, उसने उसने उसका क्या किया, विरोध किया, ठीक है। She threw the wedding garland into the fire, उसने क्या किया, इस शादी को एक तरीके से मना कर दिया कि नहीं, मैं नहीं करूँगी शादी। She refuse to marry such a greedy and mean person. She also decided to serve her parents in their old age. She declared that she would teach in the same school where she had learn so much. So यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे उस शादी को उसने खुद मना कर दिया। वो लड़की थी लेकिन फिर भी उसने कहा मैं ऐसे लालची इंसान से शादी नहीं करूँगी, मैं अपने पेरेंट्स का ख्याल रखूँगी और मैं उसी स्कूल में जाके पढ़ाऊँगी जहाँ से मैंने एजुकेशन ली है, जहाँ से मैं खुद पढ़ी हूँ, वहाँ पे मैं जाके बच्चों को पढ़ाऊँगी और मुझे ऐसे लालची इंसान से शादी नहीं करनी है। उस शादी को उसने वहाँ पे तोड़ दिया। सो यहाँ पे क्या बताने की कोशिश की गई है, यहाँ पे यही बताने की कोशिश की गई है कि शादी का मतलब नहीं होता है कि आप दहेज लें और दहेज दें। शादी का मतलब ये नहीं होता है कि आप सिर्फ फीमेल को इतना फोर्स करें, ठीक है। वो भी आपके जितनी केपेबल है, चाहे मेल हो चाहे फीमेल, दोनों इक्वली केपेबल हैं, दोनों साथ में पढ़ते हैं, साथ में सारी एजुकेशन लेते हैं, तो उन्हें हर चीज़ में अपॉर्चुनिटी भी सेम मिलनी चाहिए। इसका मतलब ये कहीं नहीं है कि आपने जो पढ़ाई की और उन्होंने पढ़ाई की सिर्फ वो लड़कियां इसलिए दबाया जाए, नहीं। सो यहाँ पे भोली कहती है कि मैं जॉब करूँगी, मैं खुद से अर्न करूँगी और अपनी फैमिली का ख्याल रखूँगी। सो यहाँ पे बहुत सुंदर सी स्टोरी है, इस स्टोरी को ध्यान से पढ़ें, आपको बहुत इंटरेस्टिंग लगेगी कि पहले पहले वो कैसे मतलब शाय थी और उसके बाद उसने कितना स्ट्रगल किया और एंड में वो कितनी कॉन्फिडेंट जो है आप देख सकते हैं स्टोरी में एंड में कितना अच्छा एंड था इसका। ओके।